आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित रसायन विज्ञान भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडों खीचो एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अभी डाउटनेट करें हले वरी वर्ण आज कोमार जो सवाल है इसमें देखां अगर एसे ए मानलो अपने पास एक मल है वालो एक है है यहांसे अगर हम H plus निकालने इसका तो यहां से A minus बचेगा तो किसी भी होगिक से H plus निकालने बाद जो कुछ भी बचता है वो हमारा branch state शार कहलाता है ठिक तो यह हमारा हो गया branch state शार ठिक तो यह branch state शार कहलाएगा तो यानि जितने भी योगिक दिये हुए हैं उसमें से अगर H+, निकाल लिया जाए, तो जो बच्छा गया, वह हमारा branch rate शार कहलाएगा, ठीक है, तो देखो, इस अब क्रिया में हो क्या रहा है, ठीक है, इस अब क्रिया में, तो देखो, जो HC2O4 है, HC2O4- है, ये बदल रहा है, C2O4, 2- में, और यहाँ पर क्या हो रहा है जो PO4, 3- है, PO4, 3- है, ये बदल रहा है, HPO4, 2- में, तो देखो, अब इनमें हमें ये देखना है, कौन branch rate शार है, कौन नहीं है, तो देखो, इसमें H+, था इधर, इधर गया, तो यहाँ से H+, निकल गया, निकल गया, अब देखो, इसमें देखो, इसमें इसको ज़स्ट उ लिखें, HPO4, 2- से, ये PO4, 3- बन रहा है, तो देखो, ये यहाँ से H+, इसमें था, यहाँ से H+, निकल गया, तो ये हमने इसको उल्टा लिख के देखा, इस चीज़ को, तब देखो, हमने इसकी परिवासम बताया था, कि जब किसी योगिक से H+, निकल जाता है, तो बचा हु इसमें देखो, इसमें है H+, निकल गया, तो बचा हुआ यया है, यह ब्राश्चिछ चार होगा, तो एक और दो, यह हमारे ब्राश्च चार है, तो इसके हिसाब सगह हम देखें, तो जो हमारा तीजिसरा नंबर है, यह हमारा साही होगा, थांग यू सब्सक्राइब करें अपने सारे डाउट्स आठ चार्सो चार्सो पर